हालो फ्रेंड्स मैं ड्यक्टर पीश तिवारी आप सब्सक्राइब कर स्वागत है आज हम डिस्कस कर रहे हैं होमेपथि द्वाय के विश्य में जिसका नाम है आर्सनिक पूरा नाम है उसका अर्सनिक अब्लम यह जो होमेपथि की बहुत अच्छी द्वाई है यह हनीमन साब द्वाई है घर-घर में होनी चाहिए यह आजमी पास होनी चाहिए उस चाहिए डाक्टर हो चाहिए डाक्टर नहीं हो तो चलिए सुर करते हैं आपको आर्सनिक अब्लम के विश्य में वीडियो दिखने के पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और बेल है उसके साथ में अरको जरान है अदो हरकी फोगी जलन नहीं बर्दाश में हो रहा है लेकिन इसके बाद में ही आपको उ जरन जो है नो हो एक घरना पनी के दिन में तीन बार और थोड़ा प्रावर्म थोड़ा पुराना है तो आर्शनी कर्विन 200 चारवन सुबा साम कुछ देने लेजी आपकी परसानी ठी हो जाएगा तो दोस्तों का अगला स्मिंटम है रोगी जो है मानसिक और साधिक रूप से कमजोर हो जाता है इसका स्मिंट प्रावर्म है बेचनी रिस्ट लिस्ट आपको माने में डिली और फिचकली दोन परसानी है तो इस परसानी अगर आपको किसी भी बिमारी मिले आप जो है अर्शनी के लब थर्ट्री पावर की जो है दिन में तीन बार करके लेजी अगर जो आपका श्म्टम नया है अगर तो ओही आपको शुबस्ताम चाजार बुद गर के दिन में दो बार कुजनी देलीजी आपकी जो बेचनी ठीक हो जाएगी तो इसका तिसाथ श्म्टम है थर्ष पर प्यास पर तो इसका प्यास कशा होता है कि जो है जैसे काम आदमी नार्मर आदमी पानी पीता है तो इसक जाएगी इसके साथ में जो और भी प्रावलम है तो फट्रीजाइशन पर अगर आपका डायसन खराब हो गया है आप जो है शुड़ावा चीज खा लिए बाजार का चीज खाली है ठंडा पारी पी लिए है बिरक पारी पी लिए या बासिरोटी खा लिए है जिसे आपको फूट पॉजलिंग टाइप शुरी अधान धंड़ तो अगर इसका कारण है फूट पॉजलिंग अगर फूट पॉजलिंग का आपको जरा ही मानूपड़े की हम थंड़ा पानी पी हैं या भार का चीज खाये हैं आप आर्सनी करवें की चार गुद महमें डाल देजी अगर जोट पढ़े तो फिर एक बाद देलेजे तो आर्सनी करवें डाइजेशन की और फूट पॉजलिंग की बहुत ही इची द्वाई है दोस्तों इसका गला स्विंटम है मिड डे और मिड नाइट एक्रिवेशन कोई भी तकलीफ रहे आपको बारे मुझे दुपार में जैसे आपको हमने बता दिया है कि थूजा का स्विंटम क्या है तीन बजे से लेकर तीन बजे थी एम टु थी पीम तो आप आससे कर विंटी कुछ दिन देलेजी आपका जो यह पर्टिकुर जो टाइम है ठीक हो जागा आपका प्राबलम में ठीक हो जागा दोस्तों का जाएगा लेकिन उसके में जो है एक बात समाझ आती है कि हम अब नहीं ठीक हो होंगे हमारी डीजी जो इनक्योरिबुल है हमको दवाई देने के कोई ज़रूत नहीं है अगर ऐसा स्विंटम रहता है दोस्तों तो आप उसको आर्सनिक प्राबलम ठीक हो जाएगा दोस्तों इसका अगरा स्विंटम है अगर आप कोई बीमारी से परसान है और हर साल पर आपको परसान कर रहे है उसके बाद दवाई कि ठीक हो गया फीर आगई तो आप अशे स्विंटम पर आर्सनिक टुहंड़ एक डोस खालीजी अगर जो पर फिर एक बार खालीजी तो इस स्विं अगरा स्विंटम है कि अगर खाना नहीं पस्ता है और आपका ओजन आपका दिम पर गिरते जा रहा है तो आप जो आर्सनिक पर ध्यान देजिए अगर जो है नुट्रिशन से गड़ए तो आपका ओजन बढ़ जाएगा आप हेल्दी महसुश करें तो दोस्तों जो इसका अगला स्विंटम है इस्टिमक पर है कि बर्निक पर होता है बर्निक पर तो अगर इसके साथ में जैसे किसी को इस्टिमक केंसर हो गया आर्सर हो ग तो भी मारी बश्यक्त इसके स्थालिक करोगर जाया इनिम्या तो अगर की फिछासार के बाद हो जाएगा तो इसमें आपको जो है आज है आर्सनिक अर्णुम का कुछ सिंट्रम बताया लेकिन ये सिंट्रम बताने पर भी हमारा जी नहीं भरा तो इसको हम आपको फिर अगले पार्ट में इसको बताएंगे केुशन अर्सनिक का कभी अर्सनीक अर्सनिक का सिंट्रम खत्रम नहीं होता है जीतना सिंट्रम बताया है वो कोई भी शिंट्रम आपसे मैश करे और आपको मैश करना है जये से आपको बाहर गार होटरं में खा लिए आपको प्याजिन लगे आप सिरसेंट्रमklärован को disaster पेट को अगर आप कुछ डाउट है या आप हमसे प्रापर करना चाहते हैं तो आप हमको हाट से मेसेज कर सकते हैं जिसका मैं आपको तूरण जवाब दूगा आपको हमारा वीडियो आज का पसंद आया हुगा इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और आपने अभी तक हमारा चैनल सब् सब्सक्राब कीजिए और तब तक मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में नमस्कार